तो आज के इस लेक्चर के अंदर हमको समझना है मोलर कंडक्टेंस और इक्विवेलेंट कंडक्टेंस के बारे में। अब देखो, इसको समझने से पहले मैं आपको थोड़ा ब्रीफ आइडिया दे दूं कि हमने पिछले लेक्चर के अंदर क्या पढ़ा था। तो पिछले लेक्चर के अंदर हमने ओम लॉ के बारे में पढ़ा, रेजिस्टेंस क्या होता है वो चीजें पढ़ी, हमने कप्पा के बारे में मतलब अपन कंडक्टिविटी के बारे में सीखा, हमने रेजिस्टिविटी के बारे में सीखा और वहां पे डिफरेंट उनकी जो यूनिट्स थी उनके बारे में सीखा। तो अगर ये वाला लेक्चर आपको देखना है, अच्छे तरीके से समझना है, तो यार पहले वो वो लेक्चर आपको डेफिनेटली देखना है, सारी चीजें नोट्स बना रहे होंगे, ठीक है। तो वो चीज अपने दिमाग में होनी चाहिए, तभी ये लेक्चर अपन को समझ में आएगा, ठीक है। तो मोलर कंडक्टेंस और इक्विवेलेंट कंडक्टेंस के बारे में आज के इस लेक्चर के अंदर हमको समझना है, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं। देखो बेसिक बेसिक सी बातें आपको पता है, जैसे मैं आपको थोड़ा रिकॉल करा दूं। रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस क्या है बेसिकली is, देखो रेजिस्टेंस क्या है, किसी भी पाथ में जो बैरियर आता है, इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो में जो बैरियर आता है, इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो में जैसे कोई सब्सटेंस है उसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट आपको फ्लो करना है, उसमें जो बैरियर आएगा उसको रेजिस्टेंस कहते हैं। जो ईज होती है that is conductance. तभी तो अपन कहते हैं कंडक्टेंस और जो रेजिस्टेंस है उनमें एक दूसरे के जानी दुश्मन होते हैं, ठीक है। सी बराबर वन अपॉन are होता है, ठीक है। अब सी का मतलब यहां पर कंडक्टेंस है, ठीक है। ऐसी आपको यूनिट इसकी बताई थी, तो यूनिट ओम इनवर्स थी या मोहो अपन कहते हैं, ठीक है, या फिर जिसको ओम इनवर्स इस तरीके से लिखा जाता है। ऐसे आपको मैंने आपको रेजिस्टिविटी बताई थी। रो क्या था, अरे R directly proportional to L था, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू ए था। तो आर बराबर क्या हो गया था, rho L upon A. Rho क्या है यहाँ पर, रेजिस्टिविटी है। रो को मैंने निकाला था, कैसे निकाला था, rho is equal to R A upon L. इसकी भी कुछ यूनिट निकल के आई थी, क्या निकल के आई, ओम इंटू मीटर या ओम इंटू सेंटीमीटर, ये यूनिट निकली थी इसकी। फिर मैंने आपको कप्पा बताया था। कप्पा क्या है, कंडक्टिविटी, यानी reciprocal of the resistivity is known as the kappa, यानी कंडक्टिविटी उसको कहते हैं। फिर अपन ने यहां पर रिजल्टेंट फॉर्मूला क्या निकाला, सी इंटू जी या फिर एल अपॉन ए कहते हैं। यहां पर एल अपॉन ए क्या है, हमारा सेल कांस्टेंट है। अब देखो, फिर मैंने आपको चीजें बताई थी कि सेल कांस्टेंट के अंदर हमको, अगर मैं इलेक्ट्रोलाइटिक सेल लेता हूं, एक देखो अगर मेरे पास में कोई सब्सटेंस है, मान लीजिए वायर है, उसमें एल इस तरीके से काम करेगा, एल इस तरीके से काम करेगा, ए इस तरीके से काम करेगा। लेकिन मैं जब इलेक्ट्रोलाइटिक सेल की बात करता हूं वहां पर एल कुछ अलग होता है, ए कुछ अलग होता है, उसके बारे में चर्चा करी थी अपन ने। तो यहां पर ये इलेक्ट्रोड रहा, ये दूसरा इलेक्ट्रोड, बैटरी से इसको मैंने कनेक्ट कर दिया है, यहां पर एनोड है, यहां पर कैथोड है, इसके अंदर क्या भरा हुआ है, इलेक्ट्रोलाइट भरा हुआ है। फिर क्या था, अगर बात करी जाए एल की, एल क्या है बेसिकली कि दोनों इलेक्ट्रोड के बीच की जो डिस्टेंस है, एनोड और कैथोड जो है उनके बीच की जो डिस्टेंस है, how they are या मतलब कितना दूर है बेसिकली, तो उनको अपन एल कह देते हैं। अगर बात करी जाए कि ए क्या है, तो कितना पार्ट, कितना एरिया एनोड का डिप्ड है अपने इलेक्ट्रोलाइट के अंदर या फिर अपने सॉल्यूशन के अंदर, बेसिकली कि कितना एरिया एनोड का सॉल्यूशन के अंदर डिप्ड है वो हमारा होता है ए। ऐसे अपन बात करते हैं कैथोड की। सिमिलरली मतलब इलेक्ट्रोड का कितना एरिया बेसिकली डिप्ड है सॉल्यूशन के अंदर, वो ए की बात करते हैं। मान लीजिए वो वन सेंटीमीटर स्क्वायर रहेगा, टू सेंटीमीटर स्क्वायर रहेगा, यानी जितना भी है उसका एक पर्टिकुलर वैल्यू होगा। तो वो चीज मैंने आपको बताया। तो यहां तक हमने ये चीजें समझ ली थी। अब जब हम अपन ने पिछले लेक्चर के अंदर चीजें खत्म करी थी तो एक स्पेशल पॉइंट ये बताया था कि जो कप्पा होता है, कंडक्टेंस होता है, वो एडिटिव इन नेचर होते हैं। यानी हमारे पास में अगर एक इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन है जहां पर इलेक्ट्रोलाइटिक बेसिकली सॉल्यूशन है, जहां पर इलेक्ट्रोलाइट वन है, इलेक्ट्रोलाइट टू है, इलेक्ट्रोलाइट थ्री है, तो वहां पर जितना भी इलेक्ट्रोलाइट होंगे उनकी कंडक्टिविटी को जोड़ दो प्लस वाटर की कंडक्टिविटी को जोड़ दो, टोटल सॉल्यूशन की कंडक्टिविटी आ जाती है। मैंने क्या बोला था, जो कंडक्टिविटी होती है वो एडिटिव इन नेचर होती है। मतलब मेरे पास में इलेक्ट्रोलाइट वन है, ठीक है, क्या इलेक्ट्रोलाइट वन प्लस यहां पर electrolyte two, direct K one K two इस तरीके से चलते हैं, फिर के थ्री, और मान लीजिए यहां पर तीन इलेक्ट्रोलाइट थे और वाटर के अंदर उनको डाला गया था, तो यहां पर वाटर की कंडक्टिविटी होगी कुछ। जनरली जल्दीबाजी में अपन क्या करते हैं, वाटर की कंडक्टिविटी को भूल जाते हैं, तो वो भूलना नहीं है। सिमिलरली अगर आपको कंडक्टेंस निकालनी है सॉल्यूशन की तो उसको कैसे निकालेंगे, तो यहां पर conductance of electrolyte one plus C one C two plus C three plus यहां पर वाटर की कंडक्टेंस, इसको भूलना नहीं है, इस पे भूलना नहीं है भाई साहब, इसको बिल्कुल भूलना नहीं है। इनको तो अपन लिख भी देंगे लेकिन जल्दीबाजी में वाटर की कंडक्टेंस को भूल जाएंगे, वाटर की कंडक्टिविटी भूल जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने एक पॉइंट बताया था कि जो कंडक्टिविटी होती है, कंडक्टेंस होते हैं, they are additive in nature. फिर मैंने आपको बताया था कि अगर हम ऐसा करें, डाइल्यूशन करते हैं, तो डाइल्यूशन की केस में क्या होता है, जैसे अगर आप वॉल्यूम को डबल करोगे तो वहां पर कंडक्टिविटी आधी हो जाएगी, वॉल्यूम को ट्रिपल करोगे तो कंडक्टिविटी वन बाई थर्ड पार्ट हो जाएगी। ठीक, कंडक्टिविटी अगर मैं बात करता हूं कि वॉल्यूम को मैंने फोर टाइम किया तो वहां पर कंडक्टिविटी वन बाई फोर टाइम हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से काम करना है, इस तरीके की चीजें अपन ने समझी। अब एक पॉइंट है उसी से रिलेटेड, वो उसको जरा समझते हैं, जो कि है मिक्सिंग का। अब मिक्सिंग जरा समझो, मेरे पास में क्या था, एक बेसिकली इलेक्ट्रोलाइट इलेक्ट्रोलाइटिक सेल है, यहां पर एनोड लगा हुआ है, यहां पर कैथोड लगा हुआ है। यहां पर क्या किया मैंने, मान लीजिए, या फिर ऐसे समझो, एक मेरे पास में सॉल्यूशन ये है, किसका है, HCl का सॉल्यूशन है, किसका सॉल्यूशन है, HCl का है, ठीक है, जिसमें वॉल्यूम इसका V है, इसका मतलब V1 मान लो, और इसका वॉल्यूम कितना है, V2 है। अब फन फैक्ट ये है यार, V1 बराबर V2 है। अब इसकी कंडक्टिविटी मैं मान लेता हूं K1 है, इसकी कंडक्टिविटी K2 है, ठीक है। अब दोनों को मैंने मिक्स किया, पहले छोटे छोटे बीकर में थे, अब इनके इनको दोनों को मिक्स करने के बाद में एक बड़ा बीकर मैंने इनमें मिक्स कर दिया, ठीक है, बड़ा बीकर में इन दोनों को मिक्स कर दिया।
बड़े बीकर के अंदर, ठीक है, इसको मिक्स कर दिया। अरे एक गिर गया तो क्या हुआ, दूसरा है अपने पास, समझ रहे हो, जलवा है हमारा। तो इन दोनों को मैंने मिक्स किया तो यहां पर क्या हुआ भाई साहब, B1 बराबर B2 है, तो रिजल्टेंट सॉल्यूशन का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, 2B हो जाएगा। अब फन फैक्ट ये है, या हमको निकालना क्या है, हमारा जो रिजल्टेंट सॉल्यूशन है उसको मैं मान लेता हूं यहां पर K, क्या मानू, K3 मान लो या फिर क्या मानू, K resultant मान लेते हैं, ठीक है। तो K resultant जो है वो क्या होगा, ऐसी जो चीज है यार कहीं ना कहीं हमने देखी थी यार, हमने सॉल्यूशन चैप्टर पढ़ा था, तो सॉल्यूशन चैप्टर में जब मैंने आपको मोलैरिटी बताई थी तो मोलैरिटी के अंदर यार सेम सिनेरियो बताया था कि मिक्सिंग के केस में मोलैरिटी कैसे निकाली जाती है, नॉर्मेलिटी जब मिक्सिंग की बात करते हैं तो अब कैसे निकाली जाती है। थोड़ा आपको ब्रीफ देता हूं और फिर यहां पर देखते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया था, मैंने आपको यार रिजल्टेंट सॉल्यूशन वही सेम सिनेरियो है, एक बीकर ये रहा, एक बीकर ये रहा, यहाँ पर HCl है, यहाँ पर HCl का सॉल्यूशन है, ठीक है, यहाँ पर इसका वॉल्यूम V1 है, इसका V2 है, यहाँ पर इसका M1 molarity है, इसकी M2 molarity है, दोनों को मिक्स किया, एक रिजल्टेंट यहाँ पर के सॉल्यूशन बन गया। इस तरह की चीजें अपन ने क्या बोली, इसकी मोलैरिटी M3 मान लो या M solution मान लेते हैं और V solution मान लेते हैं, और जो V solution है that is V1 plus V2। अब मैंने आपको रिजल्टेंट पूरा सिनारियो ये बताया था कि मोलैरिटी जो रिजल्टेंट रहेगी सॉल्यूशन की, that will be M1 V1 plus M2 V2 upon V1 plus V2। ये चीज मैंने आपको बताई थी। सेम कंसेप्ट यहां पे भी अप्लाई होगा, बट M को अपन रिप्लेस कर देंगे किससे, K से। तो देखते हैं हम यहां पर क्या करेंगे, K resultant बराबर क्या होगा यहां पर K1 B1 plus K2 B2 upon 2B या फिर B1 plus B2, और B1 बराबर B2 है जिसको मैं रिजल्टेंट क्या मान सकता हूं, B मान सकता हूं, ठीक है। तो ये 2B हुआ। अब देखो K1B plus K2B upon 2B लिख दिया। अब देखो जरा, अब क्या करते हैं हम यहाँ पे B common ले लेते हैं, तो रिजल्टेंट इसको जरा इधर की साइड लिखते हैं, तो क्या बचेगा अपने पास में K1 और B मैंने कॉमन ले लिया, तो K1 plus K2 into V upon two B यहां पर मेरे पास में बचा। आगे अपन खुद समझदार है, क्या करना है, B से V को उड़ा देना है, तो B से V को मैंने उड़ा दिया और रिजल्टेंट मेरे पास में क्या बचा, यहां पर रिजल्टेंट मेरे पास में K1 plus K2 upon यहां पर 2 बचा। तो रिजल्टेंट जो सॉल्यूशन होगा मिक्सिंग के बाद में उसकी जो कंडक्टिविटी होगी सॉल्यूशन की वो क्या हो जाएगी, दोनों को जोड़ दो, डिवाइड बाय 2 कर दो। लेकिन फन फैक्ट ये है, ये किस केस में अप्लाई होगा, जब हम अप्लाई कर रहे हैं दोनों सेम टाइप के सॉल्यूशन, मतलब हम जो इलेक्ट्रोलाइट की बात कर रहे हैं यहां पर भी HCl है, यहां पर भी HCl है। तो फन फैक्ट ये है, केस ये है कि जब दोनों सॉल्यूशन एक टाइप के हैं तब ये कंडीशन होगी।
K one plus K two divide by two यहां पर निकल के आएगा। समझ में आ गया होगा, मैंने आपको रिलेट भी करा दिया है किससे, इससे रिलेट भी करा दिया, कहां है, इसे मैंने रिलेट भी करा दिया। मोलैरिटी जब करी थी तो मोलैरिटी ऑन मिक्सिंग ये केस पढ़ा था, तो उसी से रिलेट करा के मैं डायरेक्ट भी बोल सकता था, इसको डायरेक्ट भी बोल सकता था कि यार इसका वॉल्यूम इतना है, V है, इसका वॉल्यूम दोनों का बराबर है, वन लीटर वन लीटर मैंने ले लिया है, इसकी कंडक्टिविटी कुछ होगी, HCl डाला है, मतलब HCl क्या है, इलेक्ट्रोलाइट है, तो इलेक्ट्रोलाइट की वजह से कुछ ना कुछ उसकी कंडक्टिविटी होगी, उसको मैं K1 मान लेता हूं, इसकी कंडक्टिविटी K2 है, कुछ अलग है कंडक्टिविटी, ठीक है। तो दोनों को जोड़ दो, डिवाइड बाय टू कर दो, रिजल्टेंट ये निकल गया। लेकिन वो आई कैसे, उसका कंसेप्ट मैंने आपको समझा दिया है। रिजल्टेंट ये आपको लिखना है। तो ऑन मिक्सिंग जब बात करी जाती है तो यहां पर के जो रिजल्टेंट होता है बराबर किसके होगा, K1 plus K two divide by two, ये चीज यहां पर रहेगी। समझ में आया या नहीं आया? अब आपके दिमाग में क्वेश्चन और आना चाहिए कि सर यहां पर हमने दो सेम टाइप के सॉल्यूशन की बात करी, लेकिन सर हमारे पास में तीन सेम टाइप के सॉल्यूशन हो, मतलब हमारे पास में तीन बीकर हैं जिनके अंदर HCl भरा हुआ है, जिनका वॉल्यूम मान लीजिए बराबर है, B1 बराबर B2 plus B, B1 बराबर B2 बराबर B3 है, ठीक है, जो कि रिजल्टेंट अपन B मान लेंगे, तो उस केस में कंडक्टिविटी कैसे निकालेंगे? यार बहुत आसान है, कंसेप्ट आपको समझाया है, क्या करना है, K resultant बराबर K1 B1, मेरे को इस बात से लेना देना ही नहीं है, मैं तो अपना जो बेसिक कंसेप्ट है उस पर चलूंगा, divide by B one plus B two plus B three, ठीक है। अब क्या है यार, बी वन बराबर बी टू है बराबर बी थ्री है, इसको हम क्या कर सकते हैं, K one plus K two plus K three into B मैंने कॉमन ले लिया, डिवाइड बाई ये क्या हो जाएगा, थ्री बी हो जाएगा, तो बी से बी कैंसिल आउट, यहां पर resultant K one plus K two plus K three divide by three हो जाएगा। सिंपल सी बात है। तो तीन अगर बी कर ले तो मेरे हिसाब से भाई तुम तीन लो चार लो, मेरे को इस बात से लेने देना है ही नहीं, मैं तो अपना कंसेप्ट लगाऊंगा, जो आंसर आएगा वो आ जाएगा। अब क्वेश्चन अगर इससे बनेगा तो कैसे बनेगा, आपको यहां पर इसकी कंडक्टिविटी कुछ देगा, कंडक्टिविटी यहां पर मिलेगी। अब कंडक्टिविटी की यूनिट इंपॉर्टेंट है भाई, जल्दीबाजी में वो क्या करते हैं अपन को पता ही नहीं चल पाता, क्योंकि exam का जो प्रेशर होता है बहुत ज्यादा होता है कहीं ना कहीं, तो exam के प्रेशर में यार बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे कि उनमें यूनिट होगी, आपको समझ में नहीं आएगा यार ये कंडक्टिविटी की यूनिट है या कंडक्टेंस की यूनिट है। तो इतना पता होना चाहिए कि कंडक्टेंस की यूनिट क्या है और कंडक्टिविटी की यूनिट क्या है, पता होगा I think. Conductance की यूनिट मो या फिर ओम इनवर्स या फिर ओम, अपन इस तरीके से जो सिंबल है वो बनाते हैं, ठीक है। लेकिन बात करिए कप्पा की यूनिट, कप्पा की यूनिट क्या होती है, अरे भूल जाओ तो इतना याद रखो, C into L upon A, यानी यूनिट क्या बन जाएगी, इसकी यूनिट मुझे पता है क्या है, ओम इनवर्स, और इसकी यूनिट मैं बना लूंगा तो सेंटीमीटर इनवर्स हो सकती है।
तो रिजल्टेंट क्या बना, ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स। अब इसमें जो मॉडिफिकेशन तुमको करने कर लो, ohm inverse into metre inverse कर लो, ohm inverse into decimetre inverse, जो भी करना है कर लो, ठीक है। तो रिजल्टेंट कप्पा की यूनिट इंपॉर्टेंट है भाई, कर लोगे। आगे बढ़ सकते हैं क्या? तो चलते हैं अब आगे। अब जो कंसेप्ट हमको पढ़ने थे उनके ऊपर चलते हैं। अब हमको समझना है मोलर कंडक्टेंस के बारे में। यार इसमें मुझे दो चीजें दिख रही हैं, एक तो है मोलर और दूसरा है कंडक्टेंस। मान लीजिए मेरे पास में एक इलेक्ट्रोलाइट सेल है, लेट्स एज्यूम अपने पास में एक इलेक्ट्रोलाइट सेल है। अब इलेक्ट्रोलाइटिक सेल कैसे बनता है, उसके अंदर दो इलेक्ट्रोड होंगे, एक एनोड होगा एक कैथोड होगा। एनोड में पॉजिटिव चार्ज होता है, कैथोड पर नेगेटिव चार्ज होता है। इसके अंदर क्या है, मैंने इलेक्ट्रोलाइट डाला हुआ है। अब मान लीजिए इलेक्ट्रोलाइट कितना है, वन मोल है। मैं ये कह रहा हूं इलेक्ट्रोलाइट की जो अमाउंट है, उसकी जो कंसंट्रेशन है कितना है, वन मोल है। तो वन मोल, अब हम, अब हम ये जानते हैं यार, इलेक्ट्रोलाइट जो होता है उसी की वजह से कंडक्टेंस बनती है। बेसिकली जो इलेक्ट्रोलाइट बेसिकली क्या होता है, टूटेगा इलेक्ट्रिक करंट की वजह से और या फिर नॉर्मली, तो वो आयन बनाएगा, कैटायन बनाएगा, एनायन बनाएगा, और मूवमेंट ऑफ द कैटायन और एनायन अपन को इलेक्ट्रिसिटी देखने को मिलती है, कंडक्टेंस देखने को मिलती है। अब अगर इलेक्ट्रोलाइट वन मोल है तो वन मोल इलेक्ट्रोलाइट की वजह से जो कंडक्टेंस देखने को मिलती है that is known as the molar conductance. क्या बोला मैंने? The conductance arises due to one mole electrolyte. Molar का मतलब वन मोल, वन मोल की जो कंडक्टेंस है उसको अपन मोलर कंडक्टेंस कहते हैं, is called as lambda M, या फिर हम कहते हैं इसको मोलर कंडक्टेंस। इसको हम लैम्डा एम से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं? लैम्डा एम से इसको रिप्रेजेंट किया जाता है, कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। बात करी जाए इसका फॉर्मूला क्या होगा, तो देखो लैम्डा एम बराबर क्या होता है, kappa into one thousand divide by molarity. ठीक है, ये इसका फॉर्मूला होता है। कब? जब यहां पर इसकी जो यूनिट है वो किसके अंदर है, साइमन सेंटीमीटर इनवर्स के अंदर है। ठीक है, ये चीज क्लियर है। तो ये इसका फॉर्मूला है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, exam में बहुत ही काम आने वाला है। देखो जितने भी क्वेश्चन अपन को देखने को मिलेंगे वहां पर जनरली क्या होता है, अपन को जो यूनिट मिलती है वो साइमन सेंटीमीटर इनवर्स में मिलेगी। ठीक है, तो kappa into one thousand upon M, kappa क्या है, कंडक्टिविटी है, एम क्या है, मोलैरिटी है, और वन थाउजेंड को तो जानते होंगे यार। लैम्डा एम क्या है, मोलर कंडक्टेंस है। अब ऐसा करते हैं, लगे हाथ हम यहां पर क्या निकाल लेते हैं, यहां पर हम इसकी यूनिट कैलकुलेट कर लेते हैं। यूनिट इसकी क्या होगी, इसकी यूनिट मुझे पता है और इसकी यूनिट अपन को पता होनी चाहिए यार, मोल पर लीटर, मोल पर लीटर, ठीक है, ओके।
तो siemens centimetre inverse divide by mole per litre. अब लीटर इनवर्स, अब बताओ यार यहां पर है सेंटीमीटर, यहां पर है लीटर। यार लीटर और सेंटीमीटर में कुछ रिश्ता होता है। क्या रिश्ता होता है? हम आ, अगर देखें तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, सेंटीमीटर क्यूब की फॉर्म में लिख सकता हूं। तो रिजल्टेंट क्या होगा, आगे इसको अलग पेज पे ले लेते हैं, ठीक है। तो अभी तक मैंने क्या बताया, साइमन सेंटीमीटर इनवर्स। तो लीटर को मैं सेंटीमीटर में लिख देता हूं यहां पर मोल लीटर इनवर्स। तो यहां पर क्या होगा, siemens centimetre inverse divide by mole into centimetre cube की पावर माइनस वन है, तो रिजल्टेंट क्या होगा, siemens centimetre inverse upon mole centimetre minus का थ्री, ठीक है, सेंटीमीटर की पावर माइनस का थ्री। तो ये कैंसिल आउट होगा कितने टाइम, यहां पर बचेगा सेंटीमीटर माइनस टू। अब ये जो सेंटीमीटर माइनस टू है ये ऊपर जाएगा और फाइनली हमको जो यूनिट मिलेगी वो क्या मिलेगी, siemens centimetre inverse, siemens centimetre square mole inverse. ये इसकी यूनिट होती है, यानी unit of the molar conductance क्या है, siemens centimetre inverse, sorry siemens centimetre square mole inverse, ये इसकी यूनिट होती है। This is the unit of lambda M. Lambda M क्या है, मोलर कंडक्टेंस। एक दो बार बोलो याद हो जाएगी। Siemens centimetre square per mole is the unit of molar conductance. Molar conductance है क्या, conductance of the one mole electrolyte is known as the molar conductance. ऐसी अपन बात करने जा रहे होंगे किसके बारे में, लैम्डा इक्विवेलेंट या फिर जिसको अपन कहते हैं इक्विवेलेंट कंडक्टेंस। अब देखो यार, मोलैरिटी हमने समझी है कहीं ना कहीं सॉल्यूशन चैप्टर में। ऐसे ही एक नॉर्मेलिटी करके चीज थी। नॉर्मेलिटी क्या होती है, नॉर्मेलिटी अपन बात करते हैं कि अपने पास में अगर वन ग्राम इक्विवेलेंट है वन लीटर सॉल्यूशन के अंदर, one gram equivalent solute present है वन लीटर सॉल्यूशन के अंदर, तो उसको हम क्या कहते हैं, नॉर्मेलिटी कहते हैं, ठीक है। तो यहां पर मोल को अपन रिप्लेस करेंगे किससे, ग्राम इक्विवेलेंट से। मोलैरिटी को रिप्लेस करेंगे किससे, नॉर्मेलिटी से, और हमारे पास में तैयार हो जाएगी क्या, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस। समझ में आया यहां तक? आगे बढ़े तो अब जरा बात कर लेते हैं अपन इक्विवेलेंट कंडक्टेंस की। देखो इसमें बहुत ज्यादा कुछ चीजें हैं नहीं, सिंपल सिंपल चीजें हैं। आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, आपको डेफिनेशन पता होनी चाहिए, आपको यूनिट पता होनी चाहिए, बाकी क्वेश्चन प्रैक्टिस है, ठीक है। अब लैम्डा इक्विवेलेंट की अपन बात करते हैं। लैम्डा इक्विवेलेंट क्या है बेसिकली, बहुत सिंपल है। Conductance of one gram equivalent electrolyte is known as लैम्बडा इक्विवेलेंट, ठीक है। बात करी जाए इसके फॉर्मूले की तो फॉर्मूला क्या होगा? फॉर्मूला इसका कुछ लैम्बडा इक्विवेलेंट बराबर kappa into 1000 divide by N हो जाएगा, जहां पर कप्पा क्या है, कंडक्टिविटी है, जहां पर एन क्या है, नॉर्मेलिटी है। अब जरा बात करते हैं इसकी यूनिट का, तो यूनिट जरा देखते हैं, यूनिट इसकी क्या होगी, कुछ नहीं होगा, मोल को रिप्लेस कर दो इक्विवेलेंट से, यूनिट अपने पास में बन जाएगी, ठीक है। कि देखो फॉर्मूला क्या है, लैम्बडा इक्विवेलेंट बराबर kappa into 1000 divide by N. इसकी यूनिट क्या है, इसकी यूनिट आपको पता है साइमन सेंटीमीटर इनवर्स है, ठीक है। तो siemens centimetre inverse divide by normality की यूनिट क्या होती है, नॉर्मेलिटी की यूनिट क्या है, इक्विवेलेंट पर लीटर, ठीक है, इक्विवेलेंट पर लीटर। तो बाकी से चीजें सेम रहेंगी यहाँ पर, siemens centimetre inverse divide by equivalent, ठीक है, इनटू सेंटीमीटर का माइनस का थ्री, ठीक है, इसको काटेंगे तो रिजल्टेंट अपने पास में सेंटीमीटर माइनस टू बचेगा, जिसको अपन क्या लिख सकते हैं, रिजल्टेंट आप siemens centimetre square equivalent inverse आप लिख सकते हो। तो this is the unit of किसकी, लैम्बडा इक्विवेलेंट, जो कि है इक्विवेलेंट कंडक्टेंस। तो ये यूनिट अपने पास में बन के आ गई है किसकी, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस की। क्लियर है? तो अभी अपन करते हैं क्वेश्चन की प्रैक्टिस, क्योंकि इंपॉर्टेंट यहां पर ये है, exam में जो क्वेश्चन बनते हैं बहुत ही आसान होते हैं, बहुत आपको मतलब नॉर्मल नॉर्मल किससे क्वेश्चन मिलेंगे उनको अपन करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, देखो the resistance of a 0.01 normal solution. अपने पास में एक इलेक्ट्रोलाइट सेल है जहां पर जो सॉल्यूशन की नॉर्मेलिटी है वो कितनी दे रखी है, n बराबर 0.01 n, ठीक है, ये इतना इसका नॉर्मेलिटी दे रखी है। अगली चीज क्या है, r बराबर कितना दे रखा है, 210 ओम, ठीक है, मतलब रेजिस्टेंस दे रखा है, ठीक है। अगली चीज क्या है, यहां पर सेल कांस्टेंट दे रखा है। सेल कांस्टेंट मतलब L अपॉन A की वैल्यू हमको दे रखी है 0.88 सेंटीमीटर इनवर्स, ठीक है। कैलकुलेट द लैम्बडा इक्विवेलेंट, तो लैम्बडा इक्विवेलेंट का फॉर्मूला क्या होता है, लैम्बडा इक्विवेलेंट बराबर होता है kappa into 1000 divide by N. अब देखो जरा, यहां पर हमको डायरेक्टली कप्पा नहीं दे रखा है, लेकिन कप्पा को निकालने के लिए सामान दे रखा है जिसका हम यूज करेंगे और कप्पा निकालेंगे। सामान क्या है, हमको रेजिस्टेंस पता है, हमको सेल कांस्टेंट पता है, और रेजिस्टेंस पता है तो मतलब मैं क्या निकाल सकता हूं, देखो कप्पा किसके बराबर होता है, C into L upon A के। तो देखो मेरे पास में C की वैल्यू है, नहीं दिख रही, मुझे दिख रही है, रेजिस्टेंस दे रखा है, रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल ही तो क्या होता है, कंडक्टेंस होती है, मतलब हमको कंडक्टेंस दे दी है। दूसरी चीज सेल कांस्टेंट की वैल्यू डायरेक्ट दे रखी है, तो यहां पर क्या करेंगे हम, यहां पर कप्पा निकालेंगे तो कप्पा देखो, कप्पा बराबर one upon two hundred ten into zero point eight eight, यहां पर सेंटीमीटर इनवर्स है, यहां पर क्या है, ओम इनवर्स हो जाएगा, ठीक है। अब इसको मैं यहां पर पुट करता हूं और बाकी चीजें अपन कर सकते हैं। तो लैम्डा इक्विवेलेंट बराबर कितना निकलेगा, lambda equivalent is equal to one upon two hundred ten into zero point eight eight into one thousand divide by N. N कितना है यहां पर, एन की वैल्यू नॉर्मेलिटी कितनी दे रखी है, जीरो पॉइंट जीरो वन। इसको अपन कैलकुलेट करते हैं जरा। देखो इसकी जो वैल्यू है one thousand divide by two hundred ten, ठीक है, इंटू जीरो पॉइंट एट एट, तो ऊपर वाली टर्म अपने पास में आई है four point one nine zero divide by zero point zero one. इसको डिवाइड करते हैं जीरो पॉइंट जीरो वन से, तो अपने पास में जो फाइनल वैल्यू है that is four hundred one nine, चार सौ उन्नीस पॉइंट जीरो वन जीरो फोर। और यूनिट क्या होगी इसकी, यूनिट, यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट है, zero four siemens centimetre square equivalent inverse is the unit. तो यहां पर रिजल्टेंट ये यूनिट है। अब देखो जरा अगला क्वेश्चन, एक सेकंड में क्वेश्चन करूंगा मैं, इसका आंसर एक सेकंड में आना चाहिए बच्चों का। देखो जो जो चीजें वहां पर थी सेम है, रेजिस्टेंस उतना है, यहां पर अपने पास में सेल कांस्टेंट भी उतना है। यहां पर अपन को अब की बार पूछ रहा है लैम्डा एम, लैम्डा एम पूछ रहा है, निकाल सकते हैं एक सेकंड में निकाल के बताता हूं। अभी देखो रिलेशनशिप डेवलप करते हैं, रिलेशनशिप लाइफ में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर हम रिश्ते बनाने का काम कर रहे हैं in between lambda M and lambda equivalent. अब देखो जरा लैम्डा एम क्या है, kappa into one thousand divide by molarity. Lambda equivalent क्या है, it is kappa into one thousand divide by N. अब देखो जरा मुझे यहां पर ये चीज सेम दिख रही है, ऊपर वाली नीचे वाली सेम दिख रही है, तो मैं क्या लिख सकता हूं, अगर मैं लैम्डा इक्विवेलेंट को ऊपर रखता हूं, लैम्डा मोल, मोलर कंडक्टेंस को नीचे रखता हूं, तो क्या हो जाएगा one upon N upon one upon M, जिसको मैं कुछ ऐसे लिख सकता हूं क्या, lambda equivalent upon lambda M बराबर एम अपॉन। अब याद करो सॉल्यूशन चैप्टर, वो भी याद नहीं आता तो मोल, मोल कंसेप्ट याद कर लो। नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी में एक रिश्ता होता है, क्या रिश्ता होता है सर? अरे बहुत कमाल का रिश्ता होता है, बहुत ही करीबी रिश्ता है दोनों का। नॉर्मेलिटी बराबर मोलैरिटी इंटू वैलेंस फैक्टर या वैलेंसी फैक्टर या एन फैक्टर जिसको कहते हैं। इसको मैं यहां पे पुट कर सकता हूं क्या? बिल्कुल पुट कर सकते हैं सर, कौन रोक सकता है आपको। लैम्डा एम बराबर एम अपॉन क्या बच्चा, एम इंटू वैलेंसी फैक्टर। तो एम से एम कैंसिल आउट हो गया, lambda equivalent divide by lambda M बराबर वन अपॉन वैलेंसी फैक्टर बचा। अब इसको मैं सिंप्लीफाई करके लिखता हूं, तो क्या लिख सकता हूं, लैम्डा एम बराबर lambda equivalent into valency factor. तो ये रिश्ता बन के आता है किसके बीच में, लैम्डा एम और लैम्डा इक्विवेलेंट के बीच में। वैलेंसी फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर दो। अब आपको ये पता होना चाहिए यार वैलेंसी फैक्टर की वैल्यू क्या होगी, HCl के लिए वैल्यू क्या होगी, HNO3 के लिए वैल्यू क्या होगी, NaOH के लिए क्या होगी, KCl के लिए क्या होगी, ये चीजें अपन को पता होनी चाहिए। I think अपन को पता होंगी, पता है नहीं पता? अरे सिंपल सी बात है, सॉल्यूशन चैप्टर पढ़ा हुआ, पूरा नॉर्मेलिटी पढ़ाया था तब ये चीजें बताई थी। अब देखो एक सेकंड में क्वेश्चन होगा, मुझे पता है इसके बारे में क्या, लैम्डा इक्विवेलेंट, मुझे इसका लैम्डा इक्विवेलेंट पता है, तो लैम्डा इक्विवेलेंट से मैं क्या निकाल सकता हूं, लैम्डा एम निकाल सकता हूं। क्या, lambda M is equal to lambda equivalent into valency factor. अब देखो किसकी बात चल रही है यहां पर, आ, किस सॉलिड किसकी बात चल रही है। मान लीजिए अपने पास में जो इलेक्ट्रोलाइट है वो HCl है, ठीक है, HCl electrolytic cell बना रहा है, सॉरी एज इलेक्ट्रोलाइट वो प्रेजेंट है। तो यहां पर आपको पता है HCl के लिए जो वैलेंसी फैक्टर है कितनी होती है, वन होती है, तो वन के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो lambda m is equal to चार सौ उन्नीस पॉइंट जीरो फोर इंटू वन, तो रिजल्ट यहां पर ये वैल्यू इसकी निकल के आएगी four one nine point zero four siemens centimetre square per mole इसकी वैल्यू आती है। मतलब जहां पर वैलेंसी फैक्टर वन होता है उनके लिए मोलर कंडक्टेंस और इक्विवेलेंट कंडक्टेंस बराबर हो जाती है। सेम सिनेरियो किसके साथ में था कि जिनके लिए वैलेंसी फैक्टर बराबर, वैलेंसी फैक्टर एक के बराबर था, उनके लिए नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी बराबर थी। एग्जाम्पल के लिए NaCl, example के लिए HCl, example के लिए NaOH। यहां पर क्या होगी, यहां पर बेसिकली वैलेंसी फैक्टर वन के बराबर है और वन है तो नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी बराबर हो जाती है। सेम यहां पर है, मोलर कंडक्टेंस और मोलर कंडक्टेंस और इक्विवेलेंट कंडक्टेंस बराबर हो जाए, ठीक है। अगली चीज यहां पर है, इनको आपको होमवर्क के लिए अपन को दे रहा हूं, कर सकते हो आप, सिंपल सिंपल चीजें हैं, कुछ नहीं है। यहां पर आपको डेटा लिख देता हूं क्या क्या दे रखा है। मोलैरिटी zero point zero five M दे रखा है आपको, यहां पर आर की वैल्यू 45 ओम दे रखी है, ठीक है। यहां पर आपको एल की वैल्यू 2.2 सेंटीमीटर दे रखी है, यहां पर ए की वैल्यू आपको 3.8 सेंटीमीटर स्क्वायर दे रखी है। आपको निकालना क्या है, यहां पर आपको लैम्डा एम निकालना है, बहुत ही आसान है, निकाल सकते हो। कंडक्ट जो अपने पास में कंडक्टिविटी है वो डायरेक्टली नहीं दे रखी, लेकिन उसको निकालने के लिए तरीका दे रखा है, सामान दे रखा है, सब्सटेंस दे रखे हैं, मटेरियल दे रखा है, निकाल लेंगे और अपने पास में लैम्डा एम निकाल लेंगे। सेम चीज यहां पर अपन को करनी है। अब की बात है कुछ नहीं है, सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत आसान है। भाई साहब ने पहले तो पूरी रामायण बताई है कि मैंने ऐसे किया, मैंने ऐसे किया, हमको उस बात से लेना देना है नहीं। हमको ये बता कप्पा की वैल्यू कितनी है, और यहां पर मोलैरिटी कितनी है, लैम्डा एम हम निकाल देंगे। तूने मिक्सिंग करी है, तूने डाइल्यूशन किया है, मेरे को इस बात से लेने देना है नहीं, सिंपल सी बात है। तो यहां पर पूरा क्वेश्चन पढ़ो, देखो देखो कैसी बातें बातें कर रहा है कि conductivity of 0.1 M NaOH is 0.022 Siemens per centimeter. When equal volume of 0.1 HCl solution is added, the conductivity of the solution decreased to this. अब आइए मेन बात, पहले तो बातें कर रहा है कि मैंने क्या किया पता है, मैंने आ, मेरे पास में दो बीकर थे और उसमें HCl solution present था। अच्छा, उसकी मोलैरिटी कितनी थी, zero point zero point one M थी। मैंने दोनों को मिक्स कर दिया, पता है तुमको क्या हुआ, जो रिजल्टेंट सॉल्यूशन बच, बचा ना उसकी कंडक्टिविटी थी इतनी। अच्छा ओके, तो कुछ नहीं करना, सिंपल सी बात है, हमको क्या निकालना है इस सॉल्यूशन के लिए, लैम्डा एम निकालना है। लैम्डा एम क्या होता है, kappa into one thousand divide by M. Kappa कितना है, zero point zero zero five five into one thousand divide by ये कितना है अपने पास में, मोलैरिटी कितनी है, 0.1 है, ठीक है। तो रिजल्टेंट अपन निकाल लेंगे, जो वैल्यू आएगी वो किसके अंदर आ जाएगी, साइमन सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल के अंदर इसकी वैल्यू निकल के आ जाएगी। कर सकते हैं, इतना आसान है, आगे बढ़े। तो यहां पर हमारा जो क्वेश्चन की प्रैक्टिस है इस लेक्चर में देखो बहुत ही मस्त आपको चीजें मिली होंगी। लैम्डा एम मिला है आपको, लैम्डा इक्विवेलेंट मिला है और आपको यहां पर बेसिक रिवीजन मिला है। तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, डीपीपी मैं आपको दे रहा हूं, कहां पर मिलेगी, ऐप के अंदर, तो वहां से डीपीपी डाउनलोड करना, डाउनलोड मटेरियल के अंदर एनोटेड पीपीटी मिल जाएगी आपको, डीपीपी मिल जाएगी। डीपीपी को निकालना और क्वेश्चन को लगाना। अगर उनमें डाउट आता है तो डाउट आपको पूछना है, कहां पर पूछोगे, कहां पर पूछोगे, यहां पर आपको डाउट पूछना है। डाउट का ऑप्शन आपको दे रखा है, कोई भी डाउट आता है सब्जेक्ट से रिलेटेड तो आधी रात में आप पूछ सकते हो, ठीक है। और पूछोगे तो हमारी टीम आपको जल्द से जल्द रिप्लाई करेगी, रिप्लाई करेगी, ठीक है। बाकी तो बस एक ही कहना है, पढ़ाई करो, मस्त पढ़ाई करो, और ऑलवेज रिमेंबर कि हंसते हुए पढ़ाई करनी, हंसते हुए जिनकी जिंदगी जिंदगी में आए हैं, कुछ बड़ा करना है, डॉक्टर बनना है। और डॉक्टर बनने के लिए सीधी सी बात है भाई, 12 घंटे रोज पढ़ोगे डॉक्टर बन जाओगे, बाकी फिर रहने। 12 घंटे की पढ़ाई बहुत इंपॉर्टेंट है और अभी इनिशियल स्टेट में, स्टेज में अपन तो कर सकते हैं और चीजें बहुत आसान है, बस मेहनत करने की इंपॉर्टेंस है, ठीक है। मेहनत अगर करोगे तो चीजें मिलेंगी, ठीक है। तो इस लेक्चर में बस इतना ही। आने वाले लेक्चर के अंदर अपन क्या पढ़ने वाले हैं, अपन यहाँ पर बेसिकली मोलर कंडक्टेंस और इक्विवेलेंट कंडक्टेंस पे बेस्ड और क्वेश्चन करेंगे और चीजों को, कंसेप्ट को आगे लेके चलेंगे। Thank you very much.